हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग West Bengal board class ten maths का चैप्टर क्वाड्रेटिक स्टड्स का पार्ट टू करने वाले हैं। अगर अभी तक आप लोगों ने introduction नहीं देखा है तो introduction वाला पार्ट देख लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। तो सम्स नंबर वन कुछ इस तरीक़ा से है। Let us write the following number in the form of product of rational and irrational number. तो ये वाला जो नंबर दिया गया है रूट वन सेवेंटी फाइव, इसका प्रोडक्ट को रैशनल और इरेशनल नंबर में लिखना है, ठीक है। तो क्या करिए, पहले रूट वन सेवेंटी फाइव का, ठीक है, फैक्टर निकाल लीजिए, ठीक है ना। Seventy five, five fifteen, five thirty five ज़ा, फाइव सेवन ज़ा, सेवन वन ज़ा, ठीक है। तो इसको under root five into five into seven लिख दीजिए, ठीक है। और फाइव का पेयर, जो पेयर बनता है वो बाहर आ जाता है, तो फाइव, और जो पेयर नहीं बनता है वो रूट का अंदर रहता है, तो फाइव रूट सेवन ये आपका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर टू कुछ इस तरीके से है, two root one hundred and twelve, तो वन हंड्रेड ट्वेल्व का भी फैक्टर निकाल लीजिए। टू फिफ्टी सिक्स ज़ा, टू ट्वेंटी एट ज़ा, टू फोर्टीन ज़ा, टू सेवन ज़ा, सेवन वन ज़ा। अब इसको भी उसी तरीक़ा से लिख लीजिए। अब जिसका पेयर बनता है उसको बाहर कर दीजिए। जैसा यहाँ पर टू और टू का पेयर बनता है, टू टू ज़ा फोर, फोर और बाहर का टू है ना, तो टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, तो हम लोग लिखेंगे क्या उसमें एट, ठीक है, एट रूट सेवन लिखेंगे और ये आपका आंसर होगा। अब इसमें से फाइव और सेवन, देखिए तो ऊपर वाला क्वेश्चन में फाइव और सेवन हम लोग को क्या लिखना है, रैशनल और इरेशनल नंबर का प्रोडक्ट ना, तो फाइव क्या है एक तो रैशनल नंबर, जबकि सेवन रूट सेवन क्या है एक तो इरेशनल नंबर, और दोनों का बीच में कुछ नहीं, मतलब प्रोडक्ट। अब क्वेश्चन नंबर थ्री कुछ इस तरीके से वन जीरो एट का, ठीक है, इन लोग का भी फैक्टर निकाल दीजिए, two fifty four, two twenty seven, two three nine ज़ा, थ्री थ्री ज़ा, थ्री वन ज़ा, ठीक है। तो इन लोग को भी लिख लीजिए, two into two into three into three into three, ठीक है, जिसका पेयर बन रहा है उसको बाहर, टू थ्री जा सिक्स रूट थ्री, ये आपका आंसर होगा। अब सिक्स जो है एक रैशनल और रूट थ्री एक इरेशनल नंबर है। वन ट्वेंटी फाइव का उसी तरीक़ा से फैक्टर निकाल लीजिए, फाइव ट्वेंटी फाइव ज़ा, फाइव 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 ज़ा और फाइव वन ज़ा। अब इधर पर under root five into five into five लिख लीजिए। ये जो फाइव का पेयर बन रहा है उसको बाहर कर दीजिए और फाइव का एक तो पेयर नहीं बनेगा उसको अंदर, तो फाइव रूट फाइव आपका आंसर होगा। अब फाइव और रूट वन हंड्रेड एंड नाइनटीन, देखिए वन हंड्रेड नाइनटीन का तो कोई फैक्टर ही नहीं होता है, तो यही आप उसका आंसर लिख दीजिए five root one hundred and nineteen.
तो ये था question number one. Question number two में, क्वेश्चन नंबर टू की कुछ इस तरीका से है, let us prove that root one zero eight minus root seventy five equals to root three, ठीक है। तो इसको क्या करना है, पहले तो हम लोग को रूट वन ज़ीरो एट और रूट सेवेंटी फाइव का फैक्टर निकाल लेना होगा। तो वन ज़ीरो एट को टू फिफ्टी फोर, टू टू ज़ा और टू सेवन ज़ा, ठीक है ना, थ्री नाइन ज़ा, थ्री थ्री ज़ा, थ्री वन ज़ा, ठीक है। और सेवेंटी फाइव को फाइव फिफ्टीन ज़ा, फाइव थ्री ज़ा और थ्री वन ज़ा, ठीक है। अब क्या करिए, root two into two into three into three into three, ठीक है, माइनस कर दीजिए five into five into three equals to root three, ठीक है ना। अब देखिए दोनों का जो पेयर बनता है टू थ्री जा six, six root three minus ये दोनों का पेयर बनता है फाइव रूट थ्री, ठीक है, इक्वल्स टू रूट थ्री। अब देखिए इन लोग क्या है, एक तो लाइट स्टड्स है ना, तो सिक्स में से फाइव चला गया तो कितना बचेगा, वन, तो वन को तो हम लोग लिखते नहीं है, तो सिर्फ root three equals to root three. तो ये हम लोग का left hand side equals to right hand side होता है proved. Question number three, question number three कुछ इस तरीका से है, let us show that root ninety eight plus root eight minus two root thirty two equals to root two, ठीक है। तो इसको कैसे करेंगे, पहले ये तीनों का फैक्टर निकाल लेते हैं इन लोग का, ठीक है ना। नाइन्टी एट का टू फोर्टी नाइन जा, सेवन सेवन जा और सेवन वन जा, ठीक है। एट का टू फोर जा, टू टू जा, टू वन जा और थर्टी टू का टू सिक्सटीन जा, टू एट जा, टू फोर जा, टू टू जा, टू वन जा, ठीक है। तो इसको लिखेंगे कुछ इस तरीके से हम लोग, two into seven into seven plus two into two into two minus two root two into two into two into two into two, ठीक है। अब देखिए इसका पेयर बनेगा, इसको लिखेंगे बाहर सेवन रूट टू प्लस इसका पेयर बना तो टू रूट टू, ठीक है, माइनस, अब देखिए टू और टू मतलब टू टू ज़ा फोर और ये बाहर का टू तो फोर टू ज़ा एट, एट रूट टू, ठीक है। अब देखिए क्या है, एक तो लाइक स्टड्स है, ठीक है ना, तो seven plus two nine, nine में से एट चला गया तो वन, वन और रूट टू मतलब one root two, one root two को क्या लिखेंगे, सिर्फ रूट टू ही लिखेंगे। तो हम लोग का left hand side equal four कुछ इस तरीके से, let us show that three root forty eight minus four root seventy five plus root one ninety two, ठीक है, इसको सॉल्व करना है। सेम इन लोग को भी क्या करिए, फैक्टर निकाल लीजिए इन लोग का, ठीक है, फोर्टी एट का, सेवेंटी फाइव का और वन नाइन्टी टू का, टू टू ज़ा और टू फोर ज़ा, ठीक है, टू ट्वेल्व ज़ा, टू सिक्स ज़ा, टू थ्री ज़ा और थ्री वन ज़ा, ठीक है ना। अब ये फाइव फिफ्टीन ज़ा, फाइव थ्री ज़ा, थ्री वन ज़ा, ठीक है। अब ये two, nine, two ninety six ज़ा, टू फोर्टी एट ज़ा, टू, टू, टू ट्वेंटी फोर ज़ा, टू ट्वेल्व ज़ा, टू सिक्स ज़ा, टू थ्री ज़ा और थ्री वन ज़ा, ठीक है। अब इसका आगे थ्री है तो थ्री लिख दीजिए। अब देखिए टू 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 मतलब चार ठो टू और मतलब वन टू थ्री फोर और ये, ठीक है, minus four root seventy five, five into five into three, ठीक है, प्लस वन नाइन्टी टू का one two three four five six, तो एक दो तीन चार पाँच छः और ये तीन, ठीक है ना। अच्छा तो देखिए इन लोग का इसका पेयर बना और इसका पेयर बना, टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व रूट थ्री, ठीक है, माइनस फाइव फोर जा ट्वेंटी, ट्वेंटी रूट थ्री, ठीक है, प्लस अब देखिए टू टू और टू, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट और सिर्फ बचा ये रूट थ्री। अब देखिए root three root three root three मतलब इन लोग क्या एक लाइक स्टड्स है, ठीक है। अब देखिए plus twelve plus eight, plus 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 होता है तो twelve plus eight twenty, twenty root three बचेगा, ठीक है। अब माइनस ट्वेंटी रूट थ्री, ठीक है। अब देखिए twenty root three, twenty root three cancel out हो जाएगा और होगा क्या जीरो। तो हम लोग का लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड जो है वो हो जाता है प्रूव्ड। क्वेश्चन नंबर फाइव कुछ इस तरीके से, let us simplify root twelve plus root eighteen plus root twenty seven minus root thirty two, ठीक है, इसको सिंप्लीफाई करना है तो सेम फैक्टर निकाल लीजिए इन लोग का, ठीक है ना। टू सिक्स ज़ा, टू थ्री ज़ा, थ्री वन ज़ा, एटीन को टू नाइन ज़ा, थ्री थ्री ज़ा और थ्री वन ज़ा, ट्वेंटी सेवन को थ्री नाइन ज़ा, थ्री थ्री ज़ा और थ्री वन ज़ा और थर्टी टू को टू सिक्सटीन ज़ा, टू एट ज़ा, टू फोर ज़ा, टू टू ज़ा और टू वन ज़ा, ठीक है। अब क्या करिए, रूट ट्वेल्व को लिख दीजिए two into two into three, ठीक है, plus root eighteen two into three into three plus root twenty seven three into three into three, ठीक है ना। अब माइनस करना है किसको, रूट थर्टी टू को, तो इधर पर जगह नहीं, हम इधर पर लिख देते हैं, ठीक है, two into two into two into two, ठीक है ना। अब देखिए इन लोग का पेयर बनता है तो टू रूट थ्री प्लस इन लोग का पेयर बनता है थ्री रूट टू प्लस, अब देखिए इन लोग का पेयर बनता है इधर पर थ्री रूट थ्री माइनस इन लोग का टू और ये टू, हाँ टू टू ज़ा फोर, फोर रूट थ्री टू, ठीक है। अच्छा अब देखिए जो लाइक स्टड्स है, ठीक है ना, देखिए रूट थ्री और रूट थ्री लाइक स्टड्स है तो इन लोग का एक तो होगा और रूट टू और ये रूट टू ये लोग लाइक स्टड्स है, तो हम लोग को टू, ठीक है, इसका आगे क्या है टू है और इसका आगे थ्री है, तो दोनों प्लस होगा, तो थ्री प्लस टू फाइव और रूट थ्री रूट थ्री मतलब रूट थ्री आ जाएगा इधर पर, ठीक है। अब माइनस, ठीक है, अब देखो फोर माने फोर रूट टू और थ्री रूट टू, ठीक है ना, तो ये दोनों कॉमन कॉमन है, तो थ्री में से फोर मतलब थ्री में से अगर फोर चल जाएगा तो क्या बचेगा, प्लस माइनस माइनस, थ्री में से फोर गया तो वन, तो वन लिखते नहीं है, सिर्फ रूट टू, तो माने five root three minus root two आपका आंसर होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स कुछ इस तरीका से है, let us write what should be added with root five plus root three to get a sum two root five. तो बोल रहा है क्या कि इसमें से क्या ऐड करने से टू रूट फाइव आएगा, माने root five plus root three से क्या ऐड करने से रूट फाइव आए, टू रूट फाइव आएगा। तो इसको कुछ इस तरीके से समझे, मान लीजिए कोई एक नंबर है, ठीक है, टू और इधर पर फाइव, अब बोला है टू से क्या ऐड करने से फाइव आएगा, तो नेचुरली थ्री ऐड करने से फाइव आएगा। तो उसी तरीका से अगर मान लीजिए फाइव से हम लोग माइनस कर लेते हैं टू को, तो हम लोग का थ्री आ जाएगा, तो सेम सम सी है ये वाला। अब हम लोग को टू रूट फाइव से, ठीक है, माइनस कर लेना है, ठीक है ना, root five plus root three को, तो हम लोग का आंसर आ जाएगा। तो ब्रैकेट खोलेंगे तो ये कुछ इस तरीका से लिखा जाएगा, plus minus minus plus minus minus, ठीक है, लाइक टर्म्स है, ठीक है। तो इधर पर टू है, इधर पर कुछ नहीं, मतलब वन होगा, तो टू में से वन चला गया तो वन बचा। अब तो वन तो हम लोग लिखते नहीं, तो इधर पर क्या आ जाएगा, सिर्फ रूट फाइव आ जाएगा। अब देखिए ये वाला तो कॉमन नहीं है, तो ये इधर पर आ जाएगा, मतलब ये लाइक स्टड्स तो नहीं है, दोनों में कुछ कॉमन नहीं है, तो root five minus root three होगा हमारा आंसर।
देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स भी कुछ इस तरीका से है। Let us write what should be subtracted from seven minus root three to get three plus root three ठीक है? तो सेम क्वेश्चन ही है, ठीक है ना? क्या माइनस करना है हम लोग को सेवन माइनस रूट थ्री से कि हम लोग का वैल्यू आ जाएगा थ्री प्लस रूट थ्री। तो इसको लिखेंगे कुछ इस तरीका से, सेवन माइनस रूट थ्री, ठीक है, ब्रैकेट माइनस करना है तो माइनस का sign three plus root three, ठीक है, <clears throat> ब्रैकेट खोलेंगे सेवन माइनस रूट थ्री। अब देखिए माइनस प्लस कुछ नहीं है साइन, मतलब प्लस है तो प्लस माइनस प्लस माइनस, ठीक है, और minus plus minus root three, ठीक है। अब इधर पर आप थोड़ा देखिए, देखिए ये जो सेवन है और ये थ्री है, ये दोनों का आगे कुछ नहीं है, मतलब इन लोग क्या है, एक तो ऑर्डिनरी नंबर है, तो सेवन में से plus seven minus three, plus minus minus seven में से थ्री चला गया तो फोर बचा फोर, ठीक है। अब देखिए ये root three minus root three और माइनस रूट थ्री, इन लोग का आगे कुछ नहीं है, मतलब वन होगा, क्योंकि इन लोग लाइक स्टड्स है ना, तो इन लोग का आगे कुछ नहीं है, वन होगा, तो माइनस माइनस प्लस, तो वन प्लस वन कितना होगा, टू, ठीक है, और इधर पर माइनस रूट थ्री, ठीक है, ये आपका आंसर है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरीका से है, let us write the sum of two plus root three comma root three plus root five and two plus root seven. तो ये तीनों को ऐड करना है, सम मतलब ऐड करना है, तो ऐड करेंगे टू प्लस रूट थ्री, ठीक है, plus root three plus root five plus two plus root seven, ठीक है। अब देख लीजिए इधर पर, देखिए ये टू और ये टू, इन लोग का आगे कुछ नहीं है, इन लोग के साथ कुछ नहीं है, मतलब इन लोग क्या है, एक ऑर्डिनरी नंबर, तो टू प्लस टू कितना होगा, फोर, फोर, ठीक है। अब देखिए ये रूट थ्री और ये रूट थ्री, इन लोग का आगे कुछ नहीं है, तो इन लोग लाइक स्टड्स, और इन लोग का आगे कुछ नहीं है मतलब वन होगा, तो वन प्लस वन कितना होगा, टू प्लस टू और रूट थ्री, ठीक है। अब देखिए रूट फाइव और रूट सेवन में कुछ कॉमन नहीं है, तो root five plus root seven, ठीक है, तो ये हमारा आंसर होगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स का डी कुछ इस तरीके से है, let us subtract ten minus root eleven from minus five plus three root eleven and let us write the value of subtraction, ठीक है, मतलब टेन माइनस रूट इलेवन को minus minus five plus three root eleven से हम लोग को माइनस करना है, ठीक है। तो इसको लिखेंगे कुछ इस तरीका से, टेन माइनस रूट इलेवन को माइनस करना है minus five plus three root eleven का साथ, ठीक है। तो टेन ब्रैकेट जब खुलेगा तो ऐसा लिखेंगे minus minus plus five plus minus minus three root eleven, ठीक है। अब देखिए ये टेन और ये फाइव ऑर्डिनरी नंबर तो टेन और फाइव को प्लस प्लस है तो टेन प्लस फाइव फिफ्टीन, ठीक है। अब देखिए, अब इधर पर माइनस इलेवन है, माइनस रूट इलेवन है और इधर पर माइनस थ्री रूट इलेवन है। तो देखिए रूट इलेवन रूट इलेवन माने ये लोग क्या है, कॉमन लाइक टर्म्स है, तो लाइक टर्म्स इसका आगे कुछ नहीं है मतलब वन है, तो माइनस माइनस प्लस और माइनस का साइन रहेगा, ठीक है। और वन प्लस थ्री कितना होगा, फोर, तो फोर रूट इलेवन, ये है आपका आंसर। क्वेश्चन नंबर सिक्स का ई वाला कुछ सम्स ऐसा है, let us subtract five plus root two plus root seven from the sum of minus five plus root seven and root seven plus root two and find the value of subtraction. तो ये सम्स में क्या करना है, ये वाला नंबर को, ठीक है, ये दोनों का सम से मतलब ये दोनों को ऐड करके इससे माइनस करना है हम लोग को, ठीक है। तो लिखेंगे कुछ इस तरीका से, minus five plus root seven, ठीक है, ब्रैकेट में ले लीजिए। अब ऐड करना है किसको, इसका साथ ना, तो root seven plus root two, ठीक है। अब उसको माइनस किसका साथ करना है, इसका साथ करना है, तो इधर पर माइनस का sign, five plus root two plus root seven. अब अंदर में इसको अगर सॉल्व करें तो minus five plus root seven plus root seven plus, देखिए प्लस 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 होगा ना, और प्लस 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 होगा, तो रूट टू, ठीक है। अब five plus root two plus root seven. अब देखिए ये भी एक लाइक स्टड्स है और ये भी एक लाइक स्टड्स है, तो इसमें आगे में कुछ नहीं मतलब वन है, और इसमें भी आगे कुछ नहीं है मतलब वन है, तो वन प्लस वन कितना होगा, टू होगा, तो माइनस फाइव, ठीक है, प्लस टू रूट सेवन, ठीक है, प्लस रूट टू, क्योंकि ये लोग एक डिसिमिलर स्टड्स है, है ना, तो इन लोग में कुछ नहीं होगा तो ऐसे ही रख देंगे। अब इसका ब्रैकेट खोलेंगे, plus minus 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 five plus minus plus minus, ठीक है, root two minus plus minus root seven, ठीक है। अब देखिए माइनस फाइव और minus five, minus minus plus कितना होगा, टेन, माइनस फाइव और माइनस फाइव होगा ना, माइनस माइनस प्लस, तो माइनस माइनस प्लस हो गया, फाइव प्लस फाइव टेन हो गया, ठीक। अब प्लस रूट टू माने टू रूट सेवन और माइनस रूट सेवन, तो इसका आगे कुछ नहीं है मतलब वन है, तो टू में से वन चला गया, प्लस माइनस माइनस, टू में से वन चला गया, वन बचा, तो सिर्फ रूट सेवन, ठीक है। अब प्लस रूट टू और माइनस रूट टू, ये लोग दोनों सेम है तो कैंसिल आउट हो जाएगा, मतलब जीरो होगा तो कैंसिल आउट ही कर दो आप, ठीक है ना। तो ये है आपका आंसर। ये एक्सरसाइज का ये लास्ट क्वेश्चन है, write two quadratic surds whose sum is a rational number. तो ऐसा कोई दो ठो क्वाड्रेटिक सर्ड्स लिखना है जिसका रैश, जिसको जोड़ने से एक रैशनल नंबर बनता है, ठीक है। आप कुछ भी मान के चलिए, ठीक है। तो हम लोग मानते हैं, चलिए four plus root two And four minus root two, ठीक है। तो इसको लिखेंगे तो फोर प्लस रूट टू, ठीक है। अब इस सर पर प्लस मान के चलिए तो प्लस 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 होता है फोर और प्लस माइनस माइनस, ठीक है, रूट टू। अब देखिए फोर और ये फोर प्लस है तो एट हो जाएगा। अब देखिए प्लस रूट टू और माइनस रूट टू क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा क्या, एट। तो एट क्या है, एक रैशनल नंबर है। होप आपको इधर तक वीडियो समझ में आया होगा। पार्ट टू का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है।